Hey guys, welcome back to the channel. दोस्तों, पिछले video में हमने महिंद्रा के सभी मॉडल्स का मॉडल वाइज सेल्स फिगर जाना था October 2022 का। और दोस्तों, इस video में हम October 2022 की 25 सबसे कम बिकने वाली कारों का सेल्स फिगर देखेंगे। सो video काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, video को लास्ट तक ज़रूर देखें। और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, जिससे आने वाले हर video का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। दोस्तों, पहले हम बात कर लेते हैं इस लिस्ट के ट्वेंटी फिफ्थ पच्चीसवें पोजीशन की। तो पच्चीसवें पोजीशन पर है एम जी हेक्टर। हेक्टर की सोलह सौ तीस सिक्सटीन हंड्रेड थर्टी यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर थर्टी फोर परसेंट कम हुआ है October 2021 के मुकाबले। ट्वेंटी फोर्थ चौबीसवें पोजीशन पर है स्कोडा स्लाविया। स्लाविया की one thousand three hundred seventy six एक हज़ार तीन सौ छिहत्तर यूनिट बिकी हैं। और ट्वेंटी थर्ड तेईसवें पोजीशन पर है सी थ्री एयर क्रॉस। इसकी eleven hundred eighty one thousand one hundred eighty unit बिकी हैं October 2022 में। इसके बाद बात कर लेते हैं फोक्सवैगन वर्टिस की। तो फोक्सवैगन वर्टिस का सेल्स फिगर 1072 यूनिट रहा है, एक हज़ार बहत्तर यूनिट। और ये लीस्ट सेलिंग के लिस्ट में ट्वेंटी सेकेंड पोजीशन पर है। ट्वेंटी फर्स्ट पोजीशन पर है M G Z S C B. इसका सेल्स फिगर 784 सात सौ चौरासी यूनिट रहा है। हालांकि इसका सेल्स फिगर दोस्तों 527 परसेंट ज़्यादा हुआ है, क्योंकि October 2021 में M G Z S C V की केवल 125 यूनिट बिकी थी। बीसवें पोजीशन पर है जीप कंपस। जीप कंपस की 732 732 यूनिट बिकी हैं। कंपस का सेल्स फिगर हालांकि 45 परसेंट कम हुआ है October 2021 के मुकाबले। October 2021 में जीप कंपस की 1324 यूनिट बिकी थी। उन्नीसवें पोजीशन पर है होंडा W R B. W R B की 653 यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 10 परसेंट कम हुआ है, क्योंकि October 2021 में डब्ल्यू आर बी की 728 यूनिट बिकी थी। अठारहवें पोजीशन पर है हुंडई टूसॉन। टूसॉन की 487 यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 309 परसेंट ज़्यादा हुआ है, क्योंकि टूसॉन की October 2021 में 119 यूनिट बिकी थी। सत्रहवें पोजीशन पर है जीप मेरिडियन। जीप मेरिडियन की 404 404 यूनिट बिकी हैं। और आगे बढ़े, बात कर लेते हैं सोलहवें पोजीशन की। तो सोलहवें पोजीशन पर है सोलहवें पोजीशन पर है किया कार्निवाल। किया कार्निवाल की 301 301 यूनिट बिकी हैं, 301 यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 25 परसेंट कम हुआ है, क्योंकि कार्निवाल का सेल्स फिगर 400 यूनिट था October 2021 में। इसके बाद आगे बढ़े, बात कर लेते हैं पंद्रहवें पोजीशन की।
तो लीस्ट सेलिंग के लिस्ट में पंद्रहवें पोजीशन पर है निसान किक्स। किक्स की केवल 242 यूनिट बिकी हैं। चौदहवें पोजीशन पर है महिंद्रा मराजो। महिंद्रा मराजो की 213 213 यूनिट बिकी हैं। मराजो का सेल्स फिगर हालांकि 1675 परसेंट ज़्यादा हुआ है क्योंकि मराजो का सेल्स फिगर 12 यूनिट केवल था अक्टूबर 2021 में। तेरहवें पोजीशन पर है होंडा जैज। जैज की 197 एक सौ सत्तानवे यूनिट बिकी हैं। जैज का सेल्स फिगर 74 परसेंट कम हुआ है अक्टूबर 2021 के कंपैरिजन में। अक्टूबर 2021 में होंडा जैज की 760 यूनिट बिकी थी। बारहवें पोजीशन पर है एम जी ग्लॉस्टर। ग्लॉस्टर की 179 यूनिट बिकी हैं। ग्लॉस्टर का सेल्स फिगर 31 परसेंट कम हुआ है क्योंकि ग्लॉस्टर का सेल्स फिगर अक्टूबर 2021 में 260 यूनिट था। इसके बाद ग्यारहवें पोजीशन की बात करें तो ग्यारहवें पोजीशन पर है किया E V six. E V six की 152 यूनिट बिकी हैं। टेंथ पोजीशन पर है स्कोडा सुपर्ब। स्कोडा सुपर्ब की 143 यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 43 परसेंट कम हुआ है क्योंकि अक्टूबर 2021 में सुपर्ब की 251 यूनिट केवल बिकी थी। नाइन्थ पोजीशन पर है ऑक्टाविया। ऑक्टाविया की 124 यूनिट बिकी हैं। इसका भी सेल्स फिगर 43 परसेंट कम हुआ है क्योंकि ऑक्टाविया का सेल्स फिगर 219 यूनिट था अक्टूबर 2021 में। एट्थ पोजीशन पर है हुंडई कोना। कोना की 106 यूनिट 106 यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 489 परसेंट ज़्यादा हुआ है क्योंकि अक्टूबर 2021 में 18 यूनिट बिकी थी कोना की। सेवन्थ पोजीशन पर है वेलफायर। वेलफायर की 88 यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 14 परसेंट ज़्यादा हुआ है क्योंकि वेलफायर का सेल्स फिगर अक्टूबर 2021 में 77 यूनिट था। सिक्स पोजीशन पर है टिगुआन। टिगुआन की 83 यूनिट बिकी हैं। इसके बाद बात करें फिफ्थ पोजीशन की तो फिफ्थ पोजीशन पर है टोयोटा हाइलक्स। टोयोटा हाइलक्स का सेल्स फिगर दोस्तों 75 यूनिट रहा है और इन्हीं नंबर्स के साथ ये लीस्ट सेलिंग में फिफ्थ पोजीशन पर है। फोर्थ पोजीशन पर है टोयोटा कामरी। कामरी की 59 यूनिट बिकी हैं। थर्ड पोजीशन पर है कोडियाक। कोडियाक की 55 पचपन यूनिट बिकी हैं। और सेकंड पोजीशन पर है Mahindra Alturas G four. G four की 40 यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 40 यूनिट, इसका सेल्स फिगर अक्टूबर 2021 में भी था। फर्स्ट पोजीशन पर है सी फाइव एयर क्रॉस।